अस्सलाम वालेकुम जी, आज आप लोग बनाने जा रहे हैं एक कोल्ड सैंडविच जिसका नाम है chicken and cheese sandwich. इसके लिए आपको चिकन के पीसेस चाहिए। मैंने ब्रेस्ट के लिए इसे मैंने वॉश कर कर बॉईल किया है। इसमें जो चीज़ें मैंने डाली थी साथ में नमक था, कुटी हुई लाल मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट। ठीक है, रिटन रेसिपी जब आपको देखेंगे आपको सब वहाँ पे क्वांटिटी चीज़ों की मिल जाएगी। तो इसे मैंने बॉईल किया और उसके बाद मैंने इसको अच्छी तरह श्रेड कर लिया है। अगर आपसे ये हाथों से नहीं होता है अच्छे से तो आप इसे जो है चॉपर में भी डाल करके कर सकते हैं, that's completely fine. तो ये चिकन हो गया। स्वीट कॉर्न मैं इसमें डाल रही हूँ, आपको कैन में ही मिल जाता है। चीज़ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ इसमें चेडर चीज़, आपने इसको बारीक कद्दूकश कर लेना है। सोया सॉस जाएगा बीच में, डार्क सोया सॉस, सिरका that's distilled white vinegar हो गया, पिसी हुई काली मिर्च that's black pepper powder, olives हो गए ज़ैतून, इसे आप बारीक बारीक काटते हैं। पिज़्ज़ा सॉस मैंने आपको बनानी सिखाई हुई है, इसका लिंक आपको वीडियो में दे दिया जाएगा। एक काम जो मैंने और किया वो ये कि जो ब्रेड के स्लाइसेस हैं उनकी आपने दोनों साइड पर मक्खन लगा लेना है, तो वो मैं यहाँ पर कर चुकी हूँ। अगर आपको सब्जियों की कोई इशू है तो आप चेंज कर सकते हैं, अपने चॉइस के मुताबिक भी डाल सकते हैं। आप इसमें शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। बिल्कुल हर चीज़ अपने बारीक काटनी, बारीक कद्दूकश कर गाजर डाल रहे हैं लेकिन उसको अपने निचोड़ लीजिएगा। इस तरह की चीज़ें आप डाल सकते हैं। ठीक है, तो ये तमाम चीज़ें हो गई और अब आपको दिखाते हैं कि आपने इसको बनाना किस तरह है।
मुकम्मल लिखी हुई रेसिपी के लिए यूट्यूब की वीडियो के नीचे चेक करें या फिर वीडियो के ऊपर लिंक को चेक करें जो कि आपको सीधे मेरे website cook with Faiza dot net पर ले जाएगा।
चिकन के अंदर अब बाकी की चीज़ें ऐड कर लेते तो ये चली गई बीच में पिसी हुई काली मिर्च, सोया सॉस, <clears throat> सिरका, ज़ैतून। ये देख लें कितना इसको मैंने ना बारीक चॉप किया हुआ है। स्वीट कॉर्न डाल लें, थोड़ा या कम आपकी अपनी चॉइस पर है। पहले मैं थोड़ा डालूंगी, देखूंगी कि कितना इसमें सही रहेगा। चीज़ जाएगी बीच में। तमाम चीज़ों को डाल करके अच्छी तरह आपने यहाँ पर अब मिक्स करना है और फिर आपको दिखाते हैं कि आप इसके सैंडविच किस तरह बनाएंगे। ये मिक्सचर जो है अब आप इसे बना करके फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में एक से दो हफ्ते के लिए रख सकते हैं। जब आपका दिल चाहे आप इसे निकालें, लेकिन प्रोसेस वही होगा। ब्रेड पर आप पहले आ, मक्खन लगाते हैं दोनों साइड्स पर, उसके बाद पिज़्ज़ा सॉस लगाते हैं और फिर आप इसे सर्व कर सकते हैं। लेकिन इसे आप बना करके फ्रिज में रख सकते हैं। ठीक है, अब आपने क्या करना है, ब्रेड की स्लाइसेस जिन पे मैंने ऑलरेडी मक्खन लगा दिया हुआ है, आपने इस पर जो है पिज़्ज़ा की सॉस लगानी है। पिज़्ज़ा की सॉस लगा लेने के बाद <clears throat> जो चिकन का और चीज़ का मिक्सचर है वो आप कम या ज़्यादा अपनी चॉइस से लगा सकते हैं। अब यहाँ पर देखें जो इसकी साइड्स हैं, ब्रेड अगर आप बिल्कुल फ्रेश लेकर आएँ तो फिर आपको साइड्स काटने की ज़रूरत नहीं है, क्यों कोई चीज़ ज़ाया की जाए, ठीक है। लेकिन अगर आप उस फ्रिज ब्रेड से बना रहे हैं जो कि फ्रिज में है तो वो थोड़ी सी जो है सख्त हो जाती, तो तब आप उसकी साइड्स बेशक रिमूव कर लें और जो उसकी साइड है वो रख लें, ब्रेड क्रम्स के लिए काम आ जाती हैं, ठीक है ना। साथ साथ मैं आपको बता देती हूँ कि क्या चीज़ के लिए क्या आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैं आज बिल्कुल फ्रेश ब्रेड लेकर के आई हूँ तो मैं इसलिए इसकी साइड्स नहीं रिमूव करूँगी। और इसको आप इस तरीके से सैंडविचेस बनाकर भी फ्रिज में रख सकते हैं दो से तीन दिन के लिए। वो किस तरीके से आप रखेंगे अगर आप चाहते, क्योंकि ब्रेड ऑब्वियसली फ्रिज में जाकर के उसका मॉइस्चर जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, वो सख्त हो जाती है। तो आप क्या करेंगे, सैंडविच बनाकर आपने जो टी टावल होता है उसे आप गीला करते हैं, बिल्कुल अच्छे से गीला कर कर उसे आप निचोड़ लीजिएगा। निचोड़ने के बाद बीच में सैंडविचेस रखें, उससे उसे कवर कर लें और किसी एयर टाइट डब्बे में फिर आप उसको रख सकते हैं, तो आपके सैंडविचेस बिल्कुल जो है सॉफ्ट आप उसको खा सकते हैं, ठीक है। तो वो भी आपको तरीका बता दिया। अब ये है कि इसी के से आप सैंडविचेस बनाएंगे और ये बच्चों के लंच बॉक्स में जा सकता है, कभी कोई मेहमान आ जाते हैं तो आप इसी के सर्व कर सकते हैं चाय के साथ में। ये कोल्ड सैंडविचेस होते हैं बेसिकली। रमज़ान शरीफ भी है, आप उसमें भी बनाइएगा समथिंग डिफरेंट एंड हेल्दी। और जो दूसरा है साइड ब्रेड का, उस पर भी आप पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा नहीं लगानी तो फिर आप बेशक मत लगाइएगा, लेकिन मैं दोनों साइड्स पे लगाती हूँ। इस तरीके से लगा करके कवर कीजिए और तमाम को तैयार करते हैं और फिर से डिश आउट करते हैं। तो ये देख लें, इसी के साथ इन्हें बनाते हैं। ठंडी ड्रिंक्स के साथ सर्व कीजिएगा, जूस जो आपको पसंद है, फ्राइज़ भी आप साथ सर्व कर सकते हैं, लेकिन ये बेसिकली कोल्ड सैंडविचेस होते हैं। आपको भी बता दिया कि आप इसको फ्रिज में किस किस तरीके से रख सकते हैं, लेकिन साइड में इसकी नहीं काट रही हूँ। रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। कंप्लीट रिटन रेसिपी इंग्लिश में आपको मिलती है मेरी वेबसाइट पर, जिसको cook with Faiza dot net पर। यूट्यूब के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को रेसिपी की मिकदार यानी कि क्वांटिटी भी बता दी जाती है। ज़रूर बनाइएगा, बताएं आपको कैसा लगा। दुआ में याद रखें and thank you for watching the video.
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन दबाएं, मेक श्योर कीजिएगा कि ऑल भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को मेरी लेटेस्ट वीडियोस रिसीव हो जाएं।